नमस्कार। News18 देश का नंबर वन न्यूज चैनल, तो उसकी पहल भी कुछ अलग ही होगी। नंबर वन चैनल ही ऐसी पहल कर सकता है। आपके लिए लेकर आए हैं Showreel. एक एक करके सितारों से हम बात करेंगे, उनके अचीवमेंट्स पर जानेंगे। अभी हमने Kartik Aaryan की बात सुनी है, जो अगले हमारे गेस्ट हैं उन्हें मैन ऑफ द मासेस ऐसे ही नहीं कहा जाता है। उनकी एक अपनी फौज है। अगर आप उस फौज का हिस्सा हैं तो आप जानते हैं उसका नाम क्या है, और उस फौज का हिस्सा बनना चाहते हैं तो जमवालियन उसका नाम है। तो अगर आप जमवालियन हैं तो आप जानते हैं मैं किसका तारुफ आपसे कराना चाहता हूं और कोशिश कर रहा हूं। ह्यूमन एनाटॉमी पढ़ी है इन्होंने। दुनिया के टॉप सिक्स मार्शल आर्ट्स में जैकी चैन इनको गिनते हैं। कलरी, जिसे सबसे पहले करने वाले खुद भगवान परशुराम ऐसा कहा जाता है, उसके विशारद के तौर पे कहा जाए या पीएचडी, उस मार्शल आर्ट को इन्होंने अपने अंदर कर लिया है। और ऐसी कोई बात नहीं है जो मानव मनुष्य नहीं कर सकता अगर वो ठान ले। ये बात वो दिन ब दिन दिखाते हैं। हम अक्सर ये कहते हैं कि भाई इसने ये रील में किया, रियल में कर सकेगा क्या? इनके साथ ऐसा है, इसने ये रियल किया, रील में कब करेगा? ये प्रश्न पूछा जाता है। The one and only, please put your hands together for Vidyut Jammwal. सबसे पहले मैं बैठूं उससे पहले मैं विद्युत से कहूंगा आप जरा खड़े होइए, ये जरा हमारी ऑडियंस को मैं दिखाना चाहता हूं। ये पोज आप देख रहे हैं, ये Vidyut Jammwal है। This is ये भी Vidyut Jammwal है, लेकिन वो जो पोज है अभी हाल ही में इंस्टा पे वायरल हो गया था। आप ये कैसे कर लेते हैं? सब वहीं से शुरू करते हैं, क्योंकि पहला मेरा प्रश्न आपको देखकर ये हाउ इज इट पॉसिबल, ये कैसे मुमकिन है, आप कैसे कर लेते हैं?
क्या कैसे कर लेता हूँ? पेंटिंग। मुझे लगता है हर इंसान हर कुछ कर सकता
वो वो जो पॉस्चर है, वो जो लाइंस हैं, वो जो फिजिकलिटी है, लेकिन उससे ज्यादा जिस शिद्दत से आप करते हैं, जो डिसिप्लिन आप करते हैं, वो कैसे करते हैं?
है। मुझसे अक्सर लोग पूछते हैं कि सर डिसिप्लिन कैसे हो जाऊं मैं, how do I find discipline in my life? And uh, मैं कई बार सोचता हूं कि हकीकत में इनको बोला क्या जाए। सो मुझे लगता है कि अगर आप किसी चीज़ के लिए पैशनेट हो जाएं, किसी भी चीज़ के लिए, डिसिप्लिन अपने आप आ जाता है, मन करने लग जाता है करने का। I believe
पर कभी तो ऐसा होगा ना कि सामने से एक आइसक्रीम गुजरी तो खाने का मन किया, या वहां से कुछ छोले भटूरे निकले तो ऐसा मन किया। पर
उसे पैशन बोलते हैं, जो मन करता है करो।
<laughs> लेकिन, लेकिन आपका भी तो किसी तरह से मन हुआ होगा ना कि मैं नहीं खाऊंगा, मुझे जरूरत नहीं है इसकी।
जो मेरे दोस्त हैं, जो मुझे अच्छी तरह से जानते हैं, वो जानते हैं कि मैं अपने आप अपने आप को रोकता नहीं हूँ इन सब चीज़ों से। अगर मेरा मन करता है तो मैं खाता हूँ। मैं कई बार सेट पे होता हूँ और समोसा आता है, मुझे बहुत अच्छा लगता है, बट लिमिट ये रहती है कि दस नहीं खाता हूँ। अगर भूख नहीं मिटाता हूँ अपनी टेस्ट, अगर मन कर रहा है कि इस तरह का फ्लेवर खाया जाए तो वो खाता हूँ मैं।
हाँ, पर आपका तो कुछ दिनों में एक बार दो एक निवाले के लिए मन करता है, हम सबका तो मन हर बार करता है, जब भी समोसा गुजरता है खाने का मन करता है। तो मैं कहीं आप इसका श्रेय मार्शल आर्ट्स को देना चाहेंगे क्या? क्या मार्शल आर्ट्स आज, मैं आपसे सीधे ये बात आपसे कई बार पिछली बार भी हमने की थी कि कलरी जैसा एक फॉर्म इसको अपनाना, और आप जमवाल जम्मू से हैं, हिमाचल में पले बढ़े, और दक्षिण भारत का एक मार्शल आर्ट फॉर्म, इससे आपका परिचय कैसे हुआ और इसने आपको क्या सिखाया?
मेरे फादर आर्मी में थे और अगर आपके पेरेंट्स गवर्नमेंट जॉब करते हैं तो जानते ही हैं कि आप पूरे हिंदुस्तान में ट्रैवल करते हैं। एंड uh, मेरी किस्मत अच्छी थी कि मैं केरला में भी रहा हूँ काफ़ी साल। हिंदुस्तान के हर छोटे शहर, बड़े शहर में रहा हूँ और ऐसी ऐसी जगहों में रहा हूँ जहाँ के लोगों का नाम भी नहीं पता है। सो काफ़ी वाकिफ़ हूँ मैं हिंदुस्तान से। सो uh, इसी तरह से मेरी कलरी पेज से इंट्रोडक्शन हुई थी, मैं बहुत यंग था। एंड uh, दूसरी सवाल का जवाब ये है कि अगर लाइक मार्शल आर्ट्स आप कोई भी चीज़ करें आपको डिसिप्लिन आ ही जाता है। You could be an artist, you could be a musician, discipline आ जाता है। फिर आप डिसिप्लिन को कैसे यूज़ करें वो ज़रूरी है।